हेलो फ्रेंड, मकर संक्रांति आने वाली है तो इस अवसर पर चलिए बनाना सीखते हैं तिल के लड्डू। तो तिल के लड्डू बनाने के लिए हमें चाहिए दो कप्स तिल। तो ये मैंने साफ और धुली हुई तिल ली है और इसे रोस्ट कर लेना है, भून लेना है। तो इस प्रकार से कम फ्लेम पे इसे भून लेना है। आप चाहें तो माइक्रोवेव में भी रोस्ट कर सकती हैं। गैस की फ्लेम बिल्कुल कम रखनी है क्योंकि तिल बहुत जल्दी भुन जाती है। ये देखिए ब्राउन हो चुकी है तिल, तो इस प्रकार से इसे भून लेना है और इसे फिर एक बर्तन में निकाल के मैं अलग रख दे रही हूँ। और अब मैंने ये आधा कप मूंगफली ली है और इसे भी कढ़ाई में उसी प्रकार से भून लेना है। और गैस की फ्लेम कम ही रखनी है ताकि मूंगफली जले नहीं। मीडियम फ्लेम पे बहुत अच्छे से मूंगफली भुन जाती है। तो ये देखिए मूंगफली को मैंने भून लिया है। अब इसे छिलके निकाल लेना है इसके, इस प्रकार से थोड़ा सा ठंडा करके, और इसके छिलके आसानी से निकल जाते हैं। तो ये मैंने इसके छिलके अलग कर दिए हैं और अब इसे मिक्सर में थोड़ा सा पीस लेना है। थोड़ा सा मतलब ज़्यादा बारीक नहीं करना है, हल्का सा मोटे मोटे दाने रहें उतना इसे पीस लेना है। तो ये देखिए मैंने इसे इस प्रकार से पीस लिया है। अब इसे एक प्लेट में निकाल के मैं दिखा रही हूँ। ये देखिए मैंने इतना रवेदार इसको पीसा है, बिल्कुल बारीक नहीं पीसना है। अब इसे मैंने एक साइड रख दिया और ये लिया है गुड़ और ये मावा और ये तिल। इन सभी ingradients से, इन सभी से हमें लड्डू बनाने हैं। तो चलिए अब देखते हैं कि इसे कैसे बनाना है। तो अब मैं सबसे पहले गुड़ को पिघला रही हूँ। तो इसके लिए मैंने इसे कढ़ाई में डाल दिया है और गैस की फ्लेम बिल्कुल तेज़ रखी हुई है। तो ये देखिए गुड़ पिघलने लगा है। अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ और फिर इसे अच्छे से इस प्रकार से मिला लेना है। पानी मिलाने से गुड़ भी आसानी से पिघलने लगता है और जल्दी पिघल जाता है। ये देखिए गुड़ काफ़ी कुछ पिघल चुका है। अब इसमें मैं थोड़ा सा घी मिला दे रही हूँ और इसे पिघलने देना है इस प्रकार से। और उसके बाद ये मैंने इसमें खोआ या जिसे मावा कहते हैं इसमें मिला दिया है। इसे भी पिघलने देंगे। और गैस की फ्लेम अब मैंने मीडियम कर दी है। गैस की फ्लेम मीडियम रखना है ताकि गुड़ जो है जले नहीं, नहीं तो बहुत जल्दी गुड़ काला पड़ने लगता है फिर। तो मीडियम फ्लेम पे इसे इस प्रकार से पिघला लेना है और एक जैसी चाशनी जैसा इसका बना लेना है।
तो ये देखिए, इसकी चाशनी बन चुकी है गुड़ की। अब मैंने गैस की फ्लेम बंद कर दी है। ये देखिए, अब इसे इस तिल के ऊपर पूरा उड़ेल लेना है, इसके ऊपर पूरा डाल देना है। और गुड़ बहुत जल्दी ठंडा हो जाता है, कड़ा हो जाता है, तो इसके ऊपर सारा जो मसाला डालना है फटाफट से उसे डाल देना है। ये मैंने मूंगफली का चूरा इसके ऊपर डाल दिया और अब इसे जल्दी से मिक्स कर लेना है ताकि गुड़ ठंडा ना हो पाए और फटाफट लड्डू बन जाए। तो इसे अच्छे से इस प्रकार से मिक्स कर लेंगे। आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। इस प्रकार से ये मैं इसे मिला ले रही हूँ और ये काम बहुत जल्दी करना रहता है क्योंकि गुड़ जो है फिर कड़ा हो जाता है नहीं तो। ये देखिए, ये अच्छे से मिला लिया है मैंने और इस प्रकार से मिलाने के बाद अब मैंने ये एक कटोरी में पानी ले लिया है और हाथ में इस प्रकार से पानी लेना है, पूरे में लगा लेना है और इसके बाद लड्डू बनाने हैं। हाथ में पानी लगाने से जो लड्डू का जो ये सामग्री है ये हाथ में चिपकती नहीं है, गुड़ जो है हाथ में चिपकता नहीं है और लड्डू आसानी से बनते हैं। तो इस प्रकार से ये देखिए लड्डू बन जाते हैं, बहुत ही आसानी से लड्डू बन जाते हैं। तो आप ज़रूर बना के देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस प्रकार से हमें लड्डू बना लेने हैं इसके। और हर बार थोड़ा सा पानी लगाना ज़रूरी है, नहीं तो हाथ में सारा तिल और गुड़ जो है हाथ में ही चिपक जाता है, लड्डू नहीं बन पाते हैं। तो ये देखिए हाथ में चिपकने लगा था, मैंने फिर पानी लगाया। ये देखिए लड्डू बहुत ही आसानी से बन रहे हैं और ये लड्डू पूरा कंप्लीट बन गए हैं। ये देखिए पूरा खाली हो चुका है बर्तन। तो इस प्रकार से लड्डू बन चुके हैं। उम्मीद है मुझे वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।